हाई आपके लिए बहुत यूनिक सा ब्यूटिपल पैटर्न लेकर रहे हैं यह वन रोग का पैटर्न है और यह तू के मल्टिपल पे चलता है आप इसको किसी भी टॉप में गल्ट्स टॉप में कार्डिगन में किसी भी शॉल्स में जैकेट में कहीं भी डाल के पहन सकते हैं बहुत इजी और बहुत आसान है बैक से भी बहुत अच्छा लुप काता है इसका प्रेंट से यह बहुत अच्छा है तो चलिए हम इसको बनाना आपको रूप के मल्टिपल पे चलता है इसमें कोई एसस नहीं है हमने यहां पर 12 पंदे लिए एक पंदे को सिलिप किया एक पर दो बार दागा को रैप किये ऐसे सप्प्टे करते चाहिए यह देखिए रैप कर रहे हैं कि दो बार रैप किया कि अध्स जिसको चीटा बन लिया इसको सिलिप कर ली इसको खोले अब दो फंदे को खोल के लेफ्ट निडिल पर लिये अब क्या करेंगे इसके अंदर से इसको निकालना आ दागा इस रो में भी हम सिधा ही बुनेंगे तो अब इसमें से हम इसको बुन लेंगे पर्स बार और इसको शेकेंड पर ऐसे धागा रहने देंगे और एक और दो कोला कर रहे हैं कि इसको कि इसको बुन लिया है कि यह ना ही जी अज़ी अज़ी इसमें क्या है ना बाद वाले पंदे को लास्ट पर्सक्राइब पंदे को पहले बुनेंगे पर्स्ट वाले को बार में बुनेंगे दोनों को लेट नीडल पर ले लिए यह जो फंदा है ना इसको बादने बुनेंगे और इसके अंदर से निकालके तो फर्स्ट पंदे को हम लाश्ट पंदे को पहले बुनें पर्स्ट पंदे को पीची से बुनें लाश्ट में हमारा आता है एक आज तो हमारा डिजाइन कुछ इस तरह से बन के आता है एक बार और हम दिखाते हैं देखें दो बार रैप किये सभी पंदे पे दो बार दो बार किये बारा आता है एक बार एक बना एक बना देए अब आप देखे बैक सर्ट से भी ये सीधा बुना जाएगा दाग अप सामने लाएंगे अब ये देखे एक तो दो को ले अब ये इसको पीछे करना है और इसको आगे तो हमने ऐसे करके ऐसे गुल लिया ऐसे एक खुला दो दो खुला कि इसको ऐसे करके गुल लिया एंडो जो उर दो कि यह कुछ इस तरह से हमारा डिजाइन बनके आना शुरू हो जाता है कि एक आपको दीख रहना अगर यहां पर रैप करेंगे तो आपको आजाएगा कुछ इस तरह से बनके आएगा बहुत सुन्दर लगता है बनने के बाद में प्लस्ट में में चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूल लिए तैंक्स पर वर्ट है आज आपके लिए बहुत यूनिक सा ब्यूटिपल पैटर्न ले यह वन्डो का पैटर्न है और यह तू के मल्टिपल पर चलता है आप इसको किसी भी टॉप में गल्ट्स टॉप में कार्डिगन में किसी भी शॉल में जैकेट में कहीं भी डाल के पहन सकते हैं बहुत इजी और बहुत आसान है बैक से भी बहुत अच्छा लुप काता है इसका प्रेंट से यह बहुत अच्छा है तो चलिए हम इसको बनाना आपको लूप के मल्टिपल पर चलता है इसमें कोई एसस नहीं है हमने यहां पर 12 पंदे लिए एक बंदे को सिलिप किया एक पर दो बार दागा को रैप किये यह देखिए रैप कर रहे हैं दो बार रैप किया एड्स जिसको सीटा बन लिया है सेकेंड रोते की ध्यान से इसको सिलिप कर ली इसको खोले अब दो फंदे को खोल लिए अब दो फंदे को खोल के लेफ्ट नीडिल पर लिए अब क्या करेंगे इसके अंदर से निकालना आए दागा इस रो में भी हम सीधा ही बुनेंगे तो अब इसमें से हम इसको बुन लेंगे पर्स बार और इसको second, फिर ऐसी धागा रहने देंगे, और एक और दू, कोला, और इसको, और इसको घुलिया, तेखिया है ना ही जी, इसमें क्या है ना, बाद वाले पंदे को, लास्ट पंदे को पहले बुनेंगे, फिर्स्ट वाले को बाद में बुनेंगे, दोनों को left needle पे ले लिए, यह जो फंदा है ना, इसको बाद में बुनेंगे, और इसके अंदर से निकालके, तो फिर्स्ट पंदे को, हम लास्ट पंदे को पहले बुनेंगे, फिर्स्ट पंदे को पीछी से बुनेंगे, लास्ट में हमारा आता है एक, तो हमारा डिजाइन कुछ इस तरह से बन के आता है एक बार और हम दिखाते हैं दिखें दो बर रैप किये सभी पंदे पे दो बर तो हम दो बर रजते हैं एक बना एक बना देए अब आप देखिए बैक सर्ट से भी यह सीधा बुना जाएगा दाग अप सामने लाएंगे अब यह देखिए एक दो दो खोले अब यह इसको पीछे करना है और इसको आगे तो हमने ऐसे करके ऐसे बुन लिया ऐसे एक खोला दो खोला कि इसको ऐसे करके बुन लिया ए़ दो झाल झाल कि कुछ इस तरह से हमारा डिजाइन बनके आना शुरू हो जाता है अगर यहां भी रैप करेंगे तो आपको आ जाएगा कुछ इस तरह से बनके आना बहुत सुन्दर लगता है बनने के बाद में प्लस्ट में में चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए तैंक्स फॉर वर्च